साथियों एक वर फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है हर्याली दवनस्पती हिंदी चैनल में साथियों आज मैं एक कटिंग लगा रही हूँ इस पौधिय का नाम है मैक्सिकन पिटूनिया दोस्तों इसका केलर तो मुझे नहीं पता है क्योंकि जहां से मैंने से निकाला कटिंग की थी यह दोस्तों सहारनपूर से आई हुई कटिंग है साथियों और बहुत अच्छी चल रही हमारे हैं सिर्फ मैंने इसको पानी में रखा है दोस्तों इसको 16-17 दिन लगभग हो गए हैं और इसमें न्यू न्यू ग्रोथ आई है अपने आप यह आप देख सकते चोटी चोटी लीव आई हैं दोस्तों यह अपने आप आई हैं पानी में सिर्फ रखने से और मैं होब कर रही हूं कि बहुत अच्छी यह ग्रो होंगी आगे जाके और यह कलम बहुत अच्छी से सक्सेस्फुली लग जाएगी दोस्तों इसमें चोटी-चोटी सी यह आप के इस पॉर्ट देख रहे हैं यहां से रूट बन जाएंगी कुछ-कुछ रूट बारिक-बारिक बन गई हैं तो साथियों इसके लिए मैंने लिया है फोर इंच का मिट्टी का गमला और इसका जो ड्रेनीज होल है इसको मैं मूटे कॉटन के कपड़े से अच्छे से इसको बंग कर ले रहे हूं क्योंकि साथियों इसमें जगे ही कम है छोटा पॉट है तो इसको मैं कोशस कर रहे हूं कि इसमें कुछ और पत्थर बगएर ना रखू और बार्टिंग मिक्स की तौर पे लिया है दोस्तों मैंने इसमें 50% रिबर सेंड 25% काउडन कंपोस्ट उपले को गीला कर लिया है जो कि तीन साल पुराना है और यह है गार्डन स्वाइल 25% दोस्तों तीन को मैं बहुत अच्छे से मिक्स कर लूँंगी दोस्तों आज है चार मार्च और अभी भी सर्दी है काफी और अभी इस टाइम बर साथ हो रही है और मौसम मैं बहुत अच्छा कालम गर्डर लगानी के लिए बहुत अच्छा वैदर चल रहा है और बीजों को उगाने के लिए लिए दोस्तों कि यह मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और साथियों इसको मैं भर लोगी गी करीब करीब 70% इस तरह से मैंने इसको भर लिया है और यह काउडन कंपूस्ट की वज़े से गीली हो गई है पॉटिंग मिक्स और दोस्तों इसको मैं इस तरह से मैं बस बहुती सिंपल तरीका इसको मैं कटिंग को करीब करीब डिर इंच बलकि दो इंच करीब मैं मिट्टी में दबा दूंगी और दोस्तों यह कटिंग बहाँ अच्छी चल जटाएंगी और जब इसमें फ्लार्स आयेंगे वो भी अपड़ेट आपके साथ जरूर शेयर करोगी दोस्तों मैं सारी छोटी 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 चीज़ें आपके साथ शेयर कर रहे हूं ता कि आपको पता चले के मेरे गार्डन में कोई भी ब्लांट कैसे मयने प्रपेर किया है इसके यह तरह से महने गऑाया है और किस तरह से मेरे यहां प्लांट चल रहा है कभी आप चैनल पर जाएं तो आपको सारी इंफोरमिशन में लिए तो यह मैंने अच्छे से इसकी पॉट्रिंग कर दूंगी और जो भी पानी एक्स्रा होगा वो नीचे प्लेट में निकल लाएगा तो साथ यह चोटी से वीडियो अगर आपको अच्छे लगी हो तो जरूर वीडियो को लाइक करिए चैनल पर अगर आए हैं फस्ट टाइम त दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूले अगर आपको वीडियो अच्छे लगते हैं तो और प्यारे प्यारे कमेंट भी कीजिए आलोचना भी कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसी के साथ आप से विदा लेती हूँ अगले वीडियो में जल्